दोस्तो इस दुनिया में कोई इतना मीरी ब्यक्ति नहीं है जो अपने बीते हुए समय को खटी सकता है और इस दुनिया में कोई इतना भी गरी ब्यक्ति नहीं है जो अपने आने वले समय को बदलने ही सकता है दुस्तो बिप्रित प्रिष्टीती को change करने के लिए आपको सही direction में उतर कर मेहनत करनी के ऊसकता है तो चले दूस्तो आज एक बहुत अच्छा topic के लिए करा हैं आज हम prove करने वाले हैं कि zero factorial command एक होता है तो दूस्तो आइए, आपको factorial का तो idea होगा अगर मैं बात करूँ कि एक फेक्टूरियल का मान किता होगा कहिंगे सर एक होता है हम बात करें कि दो फेक्टूरियल का मान क्या होता है कहिंगे सर एक छोटी छोटी बात सिखा रहे है दोस्तो छोटी छोटी बात ये सिखना जरूरी है के उसके बाद आप बड़े से बडरी बातों की और आप खुद आगे बढ़ होगे दो फेक्टरियल का मान हो जाएगा 2 गुणे 1 गुणा कर देंगे, दो आए जाएगा 3 फेक्टरियल का मान क्या होगा जैँ सर ऐसे ही अगर बड़ा खतर्नात्ट बता दी है। वैसे एक बास सूचो यार कि अगर हमें N को तोरना हो जैसे यहाँ पे 3 प्रेट को तोर्ए हैं तो यहाँ पे देखी तीन गुल है यहाँ पे देखिए अगर यहां पर रुकना चाहे तो फेक्टूरियल देना पड़ेगा अब एक बात हम आप से करें कि अगर यार हमें केवल यह चाहिए न तो यहां पर एन-1 फेक्टूरियल बराबर इधर इन फेक्टूरियल अबटा जुगूना में रते हैं भाग में इन हो जाएगा और यार एक काम करते हैं यहां पर पूट एन बराबर हम एक ले लेते हैं सोचो क्यों एन बराबर एक लिए चुकि एन के जगा यहां पर एक रख देंगे तो एक में से घटे का जीरो फेक्टूरियल मिल जाएगा इधर जीरो फेक्टूरियल का मान इधर जो मिलेगा वही तो चले यहां पर हो जाएगा एक फेक्टोरियल बटा एक अब राबर इधर एक माइनस एक फेक्टोरियल तो एक फेक्टोरियल का मान होता है एक बटा एक अब राबर यहां पर जिरो फेक्टोरियल तो दोस्तो जिरो फेक्टोरियल का मान किता हो जाएगा एक में कसे भाग देंगे एक हो जाएगा और यहां पर देखे प्रूव हो गया है दोस्तों वीडियो आपको कैसा लगा आप कमेंट्स में जरूर बताईएगा और चैनल पर नए है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेगा तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो जरूर लाइक आपको कि यहां पॉड़र बताएब का धाल ले वाल को जरूर वीया है पक्राइब कर दो जरूर भूर जरूर ले गए है तो जरूर भूर जरूर बताईद का दक्राइब कर दो एक हमएएब कर दो ऊовता है